आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
तो देखो क्वेश्चन में कहा गया है if a b and c are any positive real numbers then value of square root of a की power minus one b into b की स्क्वायर रूट ऑफ बी की power minus one into c और into square root of c की power minus one into a is, इसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। तो देखो सबसे पहले ए की power minus one into b की पावर वन और उसकी पावर वन बाई टू है हमारे पास। स्क्वायर रूट का मतलब क्या होता है, किसी भी नंबर की power one by two multiply by दूसरा अगर हम देखें तो b की power minus one into c की पावर वन है हमारे पास और उसकी पावर वन बाई टू है, मल्टीप्लाई बाय c की पावर माइनस वन c की power minus one multiply by a की पावर वन है हमारे पास। इसकी वैल्यू हमसे पूछी गई और इसकी पावर वन बाई टू है। तो अगर हम बात करें इसे हम लिख सकते हैं, देखो a की पावर, अब देखो हमारे पास आइडेंटिटी की अगर हम बात करें a की पावर m और m की पावर n है तो हम कह सकते हैं कि a की पावर m इंटू एन हो जाएगा। तो a की power minus one into one by two है इसकी पावर, तो हम लिख सकते हैं a की power minus one into one by two minus का वन बाई टू आ जाएगा, इंटू b की पावर कितना, b की power one into one by two तो b की power one by two into, अगर यहाँ बात करें b की power minus one by two हो जाएगा हमारे पास, मल्टीप्लाई बाय c की power one by two, c की power one by two. Same here c की power minus one into one by two करेंगे तो c की पावर माइनस का वन बाई टू आ जाएगी, मल्टीप्लाई बाय ए की पावर वन बाई टू, ए की पावर वन बाई टू। अब देखो अगर हम सेकंड आइडेंटिटी की बात करें हमारे पास a की पावर n इंटू ए की पावर a की पावर m इंटू ए की पावर n अगर हमारे पास है तो हम कह सकते हैं कि देखो बेस अगर हमारे पास सेम है तो पावर्स ऐड, ऐड हो जाएंगे मल्टीप्लीकेशन के केस में, तो a की पावर m प्लस n हो जाएगी हमारे पास। तो यहाँ हम देखें देखो बेस सेम है, a की power minus one by two और a की पावर वन बाई टू है, तो बेस सेम है तो पावर्स मल्टीप्लीकेशन के केस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं देखो नंबर्स, तो क्या होंगी ऐड होंगी। तो आ गया हमारे पास a की पावर माइनस का one by two plus one by two multiply by, अब देखो b के लिए बात करें तो b के लिए भी देखो बेस सेम है हमारे पास, b की पावर वन बाई टू है यहाँ पर और b की power minus one by two है, तो इसको भी हम क्या लिख सकते हैं, b की power one by two minus one by two हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाय सेम है c के लिए अगर हम बात करें one by two minus one by two, base same c की पावर वन बाई टू और प्लस माइनस माइनस का वन बाई टू हो जाएगा हमारे पास। अब देखो यहाँ से हम कह सकते हैं a की पावर दोनों को ऐड करेंगे, हाफ पॉजिटिव हाफ नेगेटिव है तो जीरो हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाय b की पावर भी जीरो हो जाएगी हमारे पास, मल्टीप्लाई बाय c की पावर भी जीरो हो जाएगी। और अगर हम बात करें a की पावर जीरो, किसी भी नंबर की पावर जीरो किसके इक्वल होता है, वन के इक्वल होता है, तो a की पावर जीरो वन के इक्वल होगा, मल्टीप्लाई बाय b की पावर जीरो वन के इक्वल, मल्टीप्लाई बाय c की पावर जीरो वन के इक्वल होगा।
तो ये कितना आ गया? One into one into one, तो हमारा आंसर होगा वन। इसकी कंप्लीट की वैल्यू हमारे पास किसके इक्वल आ जाएगी? वन के इक्वल आ जाएगी। अब देखो वन जो हमें ऑप्शन थ्री में गिवन है, so option three will be correct answer to this question. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।